असलाम वालेकुम दोस्तों मैं उमेद करता हूँ आप सब खेरियत से होगे मैं हूँ मुहमद उस्मान करियर्स हेल्प डेस्क की जानिब से आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ explain करूंगा कि आप लोग का scholarship 2021 में कैसे apply कर सकते हैं हो सकता है आपने scholarship को first time सुना हो क्योंकि जर्मिनी का जो scholarship है वो दाद के नाम से ज्यादा famous है तो fully funded scholarship है study in Germany international students पुरी दुनिया से scholarship के लिए apply कर सकते हैं आप लोग masters या M field PhD और postdoc research के लिए scholarship के लिए apply कर सकते हैं और किसी field की या किसी भी ऐसी field की restrictions नहीं है जिसमें आप apply ना कर सकते हों तो आप any field of study जिस field से भी आप belong करते हैं आप इस scholarship में apply कर सकते हैं scholarship की value होगी वो fully funded scholarship है fully funded से मुराद ऐसे भी है कि Germany में वैसे भी education free है तो आपके जो extra expenses होते हैं वो आपको scholarship में cover कर दिये जाते हैं क्या requirement है और आप लोग कैसे उसमें apply कर सकते हैं तो चलिए चलते हैं career selfplex.com पर तो आपने इस website पर आना है जैसे इस website पर आएंगे तो आपको multiple जो है latest scholarships यहां पर मिलेंगे आप यहां से भी search कर सकते हैं इसके bell icon पर भी click कर दीजिएगा जैसे ही आप card scholarship पर click करते हैं तो आपके सामने इस तरहां से complete form आता है जिस पर complete information detail के साथ given है step by step कि क्या requirement है कौन लोग apply कर सकते हैं और कैसे आप लोगों ने apply करना तो card क्या चीज़ है card है the Catholic academic exchange service तो यह foundations जो है कि German Catholic Church institutions जो है scholarships देता है students को कि वो आएं और अपनी further जो higher education है उ पहले ही आपको explain कर चुका हूँ card scholarship है German university है any field of study है master's PhD postdoc है international students इम अप्लाए कर सकते हैं तो जो main यहाँ पर eligibility criteria जो main इसके अंदर चीज़ है वो यह कि international student होने चाहिए कहां से होंगे Africa, Asia, Middle East and the Latin America एक किसम का पूरी दुनिया ही आ जाती है international students यहाँ पर apply कर सकते हैं second is की requirement क्या है कि आपके पास जो है आपकी degrees होनी चाहिए और आपके पास professional experience भी होना चाहिए experience की यहाँ पर कोई limitation नहीं है ना ही कोई requirement बताई गई है कि आपके experience होगा एदर वो internship है एदर वो training engineer एदर वो apprenticeship है यह regular आप employee है तो आपको वो help out करेगा अगर आप masters के लिए apply कर रहे हैं तो आपके पास bachelor की degree होनी चाहिए अगर आप PhD के लिए अप्लाए कर रहे है तो आपके आपके पास master की degree होनी चाहिए अगर आप पोस्डॉक के लिए कर है तो आपके पास जो है PhD होनी ही चाहिए यहाँ पर जो में इंपोर्टेंट बात जो आप लोग वो शायद कंफ्यूज करें वो यह कि are Catholic Christian यह अगर आप है Christian है तो well and good अगर आप नहीं है तो बाकी जो other religions है candidate from other religions can also apply आप लोग इसमें apply कर सकते हैं यह कोई बड़ा वो procedures नहीं है कि आप समझें कि हम लोग तो apply ही नहीं कर सकते तो language requirement के अंदर यहाँ पे लिखाव है possesses German language skills before starting these studies will can provide a language course of maximum six months कि आपके पास German language certificate होना चाहिए अगर नहीं है तो आपको यह scholarship जो foundation है वो six months के लिए आपको German language भी पढ़ाएगी यह आपको institutions में fund करेगी कि वो आपको German language सिखाएंगे तो यह बड़े important point थे इसके लिए अगर आप इसमें fulfill करते हैं कि जी हाँ यह eligibility criteria तो बड़ा असान सा है और मैं इसको जो है ना meet करता हूँ तो then आपने apply करना है field of studies आपको बता दी गई है कोई field of studies यहाँ पे कोई restrictions नहीं है किसी field के बारे में किसी भी program के बारे में आप किसी के लिए भी apply कर सकते हैं तो next procedure आता है how to apply क्योंकि आपने देख लिए कि मैं हर चीज़ को meet कर रहा हूँ या कर रही हूँ अब point आता है कि आपने application को submit कैसे करना है तो point को submit करने के लिए application को submit करने के लिए आपने इस link पे click करना है यह simple application form है आप कह सकते हैं यह questionnaire है कि आपकी just first evaluation है आप send करेंगे अगर आपकी evaluation होती है then आपको further procedures through email जो है बताया जाता है तो इस link को मैं बताता हूँ कि आपने कैसे करना उसे पहले आगे चलते हैं documents requirement में कोई ऐसे documents नहीं है जैसा कि बताया कि यह एक general questionnaire है अगर आप उसको evaluate कर अगर आपकी application उस evaluation में successful हो जाती है then आपको further procedures के लिए inform किया जाएगा benefits की बात करें तो fully funded scholarship होता है जैसा कि बताया कि जर्मनी की अंदर education free होती है आपको कुछ pay करने के जुरूरत नहीं होती तो जो बाकी expenses होते हैं वो आपको scholarship के जरीए cover कर दिये जाते हैं तो यह scholarship आपको उतना ही scholarship provide करेगा जो दूसरे government scholarship जर्मनी में international students को दिये जाते हैं example दाद या कोई और जो भी हैं अगर आप official announcement देखना चाहते हैं तो आप इस link पर click करके official announcement देख सकते हैं कि scholarship क्या चीज required है कैसे apply करना है क्या वो expect करते हैं तो यह वही चीज़े हैं जो मैंने वहाँ पर बताई है आप inquiry कर सकते हैं और यह वही application portal है जो हमने उस link पर click करने के बाद हम यहां पर आए और इसके अलावा at the end journal कुछ भी नहीं है यहां पर आके application खतम हो जाती है और website, facebook group, facebook page, youtube इसको भी join कर ली जाएगा ताकि आप तक information पहुंच सकें तो अब हम आते हैं इस questionnaire पर कि आपने इस questionnaire को कैसे fill करना है यह बहुत ही असान है यहां पर लिखा है surname name, first name, यहां पर confusion होती है वो यह कि आपका जो जब आप passport international level पर बात करते है तो आपका second name first होता है means जैसा कि surname है मेरा नाम मुहमद उस्मान तो मेरा surname में आ जाता है उस्मान, first name में आ जाता है मुहमद, हलांके surname यह नहीं होता जो उस्मान है वो मेरा family name है, given name है, surname होता है जो आपको family से मिलता है, पीछे से चलता आ रहा होता है, for example, चोटी सी example देता हूँ, काफी लोग जो है अपने caste को use करते हैं, मुहमद उस्मान खान, उनके फादर का नाम भी पिर खान, पिर खान, तो वो जो होता है न वो उनका सर ने मारा होता है, most लिए नहीं होते हैं, तो आ specific information about religious group, अगर आप देना चाहते हैं, specific information कुछ ऐसी, जो आपको लगता है, कि ये मुझे explain करनी चाहिए, for example, अपने religion के बारे में, कि आपका religion क्या कहता है, international community के लिए, social community के लिए, या other religions के बारे में, तो आप वो उसको बता सकते हैं, ताकि वो impressive हो, अपने address बताएंगे, email ल पर academics means the education part है, examples आपको यहां पर दी गई है, आपने अपनी degrees के बारे में बताना है, कौन सा level है, MA है, अपने MSC की है, PhD की है, जो भी की है, कौन सा subject सा वो बताएंगे, फिर आपने grades बताएंगे, या percentage बताएंगे, जो भी आपका है, तो आपने वो सारी यहां पर अपनी educations को बता रहा है, आप sections भी बना सकते हैं, easily, यहां पर खुदी करके, for example, आप बताएंगे, के जी BS है, फिर आगी आप इसके लिख सकते हैं, जी, subject आप बताएंगे, for example, engineering, chemical engineering है, फिर आप उसके grades बताएंगे, 87% है, या 3.7 out of 4 है, तो उस तरहां से, उसके बाद आपका overall grade, overall grade से यहां पे अगर आपकी है तो ठीक है, औरना आप none of the कर देंगे, और वो आपको six months के लिए पढ़ाएंगे, और employer, employer से जैसे बताएंगे, work experience, तो अगर आप already job कर चुके हैं, या आप इस वक्त unemployed हैं, तो जहां पे आपकी पहली previous जो जॉब थी last, आप उसके बारे में बताए अगर आप currently कर रहे हैं, तो आप उसके बारे में बताएंगे, employer का मतलब होता है, कहां पे आप इस वक्त job कर रहे हैं, वो industry हो सकती है, university हो सकती है, कुछ भी हो सकता है, आप उसके बारे में यहां पे detail देंगे, intent study project course, यहां पे आपने यह बताना है कि आप कौन सी study, कौन सा course करना चाते हैं, for example, मैं PhD chemical engineering करना चाता हूँ, मैं लिखूंगा PhD chemical engineering, फिर आप उस university बताएंगे, किस university से आप करना चाते हैं, यह आपने खुद से सर्च कर लेनी है, आपने departments के वाले से, do you want to study in Germany, obviously बात है, intent degree आपका कौन सा है, master's, PhD आप चूज़ करेंगे, careers objectives, यह बड़ा important है, 300 characters तक आपने लिखना है, maximum, careers objective वो ही है, goals, अगर आप select हो जाते हैं, तो आपके careers objective क्या है, यह आपके careers को कैसे impact करेगी, यह affect करेगी, तो आपने उसको बताना है, यह अगर मैं short love, उसमें मैं बताऊं words में, तो यह same वो ही है, जो आप goal लिखते हो, statement of purpose में, या study plan में, त आप कितने committed हैं, social activities से, religious activities से, committed, very committed, up to you, आप कितने हैं, बताएंगे, और यहाँ पर आप specific information about religious and social activities भी बता सकते हैं, special, specific information means what kind of, जो है, आपकी religious activities होती हैं, कब होती हैं, क्या करते हैं, social activities कौन कौन सी हैं, जिसमें आप ज्यादे expert हैं, आप वो बता सकते हैं, यह simple सी चीज़ आप बता सकते हैं, जी हमारा five times a day नमाज होती है, उसके बाद हम क्या करते हैं, हमारा रमदान होता है, इदैन होती है, कुर्बानी होती है, क्यों होती है, आप उनके मकासित बता सकते हैं, मतलब कि जो आपके important है, आप लोग करते हैं, फिर आपने यहाँ पे religious and social activities देनी हैं social का तो आप बता सकते हैं, religious तो इतनी यहाँ पे नहीं होंगी, क्या बताएंगे, तो social आप बताएंगे, activity क्या थी, आपका rule उसमें क्या था, और कब से कब तक आपने किया, multiple यहाँ पे ads कर सकते हैं, अगर ज्यादा है, तो at the end आपने इस पे click करना है, और send पे click कर देना, आपकी application send हो गई है, इसके इलावा आपने कुछ नहीं करना, किसी को email नहीं करने, किसी को documents आपने send, नहीं करने, that's it, यह था application procedure का scholarship, अब अगर आपकी applications evaluate होती है, और वो देखते हैं, कि आप strong candidate हैं, then वो आपको जो है, through email आपको further procedures बताएंगे, अब वो किस basis पे होगा, वो इसी basis पे होगा, कि आपका career objective क्या है, आपके grades क्या है, यहाँ पर देखा जाएगा कि आपका department कौन सा है, और यहाँ पर specific information जो आप बताते हैं, जो मैं आपसे request करना, वो बताना, जो international levels पे, वैसे तो हमारा इसलाम, या कोई भी मजब है, किसी दूसरे को मजब को गलत नहीं नहीं कहता, तो अगर आप इसलाम मुस्लिम हैं, तो आपने कोशिश करनी है, कि आप वो बताएं, कि जो आना, जो impressive होता है, means, सब कुछ तो इसलाम में impressive ही है, कुछ ऐसा नहीं है, जो घलत हो, लेकिन आपने कोशिश करनी है, वो बात करें, जो social level पे है, जो आपके scholarship के level पे उसको meet कर सके, तो यह था, इसमें procedures apply करने का, ऐसा इसमें कुछ नहीं है, जो आप लोगों को समझ में ना आए, और मैं अमीद करता हूँ, यह video आप लोगों को help out करेगी, मैं scholarship में submit करने के लिए, तो at the end, आप लोगों से बस यह request होगी, कि Career Set Blacks website को subscribe करें, YouTube channel को subscribe करें, और जोइन कर ले, क्योंकि यहाँ पर काफी सारे लोग हैं, जो आपको बता सकते हैं, sometimes मैं busy होता हूँ, मैं reply नहीं कर पाता, तो आप इस group को जोइन कर ले, और अपनी curious आप यहाँ पर पूर सकते हैं, और आज मैं multiple scholarships की videos upload करने वाला हूँ, one by one, तो touch में रहिएगा, कि यहाँ देख सकते हैं, आप काफी सारे scholarships upload हुए हैं, लेकिन videos बहुत काम हैं, और students को problem आ रही हैं, तो मैं one by one, जो आज कोशिश करूँ हो, कि videos यतनी हो सके हैं, मैं बना के upload कर सकूँ, तो आज के लिए इतना ही दौन में आद रखिएगा, अल्ला हाफिज